कारतिक अर्यान और सारा अली खान की फिल्म लव आजकल का ट्रेलर रिलीज हो चुका है इस ट्रेलर को दर्शक उने काफी पसंद भी किया है इस bei यह मानना है कि यह फिल्म शैफ अली खान और दिपिका पड़ुकुन कीफिल्म लव आजकल का कौपी है अब ऐसे में ये जानना जरूरी है कि सैफ अली खान सारा के फिल्म का ट्रेलर देख क्या कहते हैं आईए हम आपको बताते हैं सैफ अली खान ने के इंटर्व्यू के दोरान इस फिल्म के ट्रेलर को अपनी फिल्म के मुताबिक कमजोर बताया है दरसल साल 2009 में दिपिका पदुकों के साथ आई ओरिजनल लव आजकल को लोग जादा पसंद करते हैं ऐसा सैफ अली खान का कहना है इसलिए सैफ का ये कहना है कि ओरिजनल लव आजकल के मुताबिक कार्टिक और सारा का लव आजकल थोरी सी कमजोर है साथ ही सेफ अली खान ने इम्तियाज अली के काम की तारिफ भी की और अपने बेटी सारा अली खान को उनके रोल के लिए बधाई भी दी सारा अली खान और कार्थिकारियन की film लव आज कल का ट्रेलर देख ऐसा लगता है कि फिल्म में दो दोर की कहानी दिखाई जा रही है एक दोर नबे की तशक्का जिसके लिए आरुशीश शर्मा ने एक्टिंग की है जबकि मौडन दोर में सारा अली खान भी दिखाई दे रही है तो दोस्तों कैसा लगा आपको लव आजकल का ये ट्रेलर आपको भी लगता है सैफ अली खान और दिपिका पडुकोन की लव आजकल का कॉपी है सारा अली खान और कार्थिकारियन का लव आजकल कमेंट कर हमें बताए और भी खबरों के लिए सब्सक्राइब करना ना भूले गप शब्तो